हेलो डियर तो आप लोग जितने भी मध्य प्रदेश से जीएनएम नर्सिंग कर रहे हैं, उन सभी थर्ड ईयर स्टूडेंट के लिए जो है अच्छी खबर आई है। जितने भी लोग मार्कशीट को लेकर अपना अपना वेट कर रहे थे कि कब आएगा मार्कशीट, कब आएगा मार्कशीट, तो पंद्रह तारीख में एक अपडेट आया है। चलिए हम बताएँगे कि उसमें मार्कशीट के रिगार्डिंग क्या कुछ कहा गया है, ठीक है। यहाँ पे स्पष्ट रूप से देखिए, समस्त नर्सिंग महाविद्यालय एवं छात्र छात्राओं को सूचित किया जाता है कि माननीय उच्च न्यायालय में जो मामला चल रहा है दस सौ अस्सी बाई दो हज़ार बाईस में दिनांक सात पाँच सात मई को जो फैसला आया था, पारित आदेश के अनुसार घोषित किए गए परीक्षा परिणाम। तो जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था, सात पाँच को जो ऑर्डर आया था मैंने बताया भी था कि उस ऑर्डर में कहा गया है कि मार्कशीट जारी कर सकते हैं, बट जो मार्कशीट जारी होगा वह उच्च न्यायालय के जो फैसला है उसके अधीन में होगा, ठीक है। तो वही चीज़ें यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो थर्ड ईयर का जो आपके दिए गए थे, यहाँ पे तो ये नहीं मेंशन है कि हाँ थर्ड ईयर या सेकेंड ईयर, यहाँ पे सभी के लिए बात होगा, बातें को समझ रहे हैं। यहाँ पे फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर सबका जो रिजल्ट आया है या कुछ का आगे आने वाला है या फिर थर्ड ईयर, उन सभी के लिए जो मार्कशीट जारी करना है वह मार्कशीट अब जारी किया जा रहा है, जो कि समस्त नर्सिंग महाविद्यालय को आगामी एक माह में प्राप्त हो जाएगी। मतलब जो ओरिजिनल मार्कशीट है वह आगामी एक माह में सभी कॉलेज को प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। उक्त उक्त जो मार्कशीट है वह प्रभावित होकर माननीय उच्च न्यायालय में प्रचलित प्रक्रम के अंतिम निर्णय के अधीन रहेगी। मतलब जो मार्कशीट मिलेंगे वह मार्कशीट जो है आपके मार्कशीट जो है आपके वह मार्कशीट हाई कोर्ट में जो मामला चल रहा था उसके अधीन जो है यह होकर रहेगा। मैंने आपको पहले भी बताया था कि मार्कशीट पर कोई ऐसा इम्पोर्टेंट नोटिस न रहे लास्ट में, ताकि वो देखने से थोड़ा सा जो है वैल्यू जो है नीचे होता है, तो इस लेकर यह आम सूचना यहाँ पे जारी कर दिया गया है। इसके बाद जो है आप लोग के मार्कशीट में जो है कुछ इस प्रकार के जो नीचे में इम्पोर्टेंट नोटिस करके रिजल्ट में जो आता था ना कि ये रिजल्ट कोर्ट के न्यायालय के निर्णय के अधीन में है, वह अधीन जो है इम्पोर्टेंट नोटिस नहीं रहेगा। इसीलिए आम सूचना यहाँ पे देकर सबको बता दिया गया है कि इस मामले के अधीन में जो है यह आपके मार्कशीट सभी कॉलेज को आगामी एक महीने में मिल जाएंगे, समझ गए। और उस मार्कशीट पर बिल्कुल फ्रेश रहेगा, कोई इम्पोर्टेंट नोटिस नहीं रहेगा। इसीलिए यह आम सूचना आप सभी को बता दिया जा रहा है एक नोटिस के माध्यम से, ताकि सब लोग जान जाए कि जो मार्कशीट आगे आएगा वह जो है माननीय उच्च न्यायालय में जो तो जो अब होगा वह माननीय उच्च न्यायालय में प्रचलित जो प्रकरण है उसके अंतिम निर्णय के अध्यायाधीन रहेगी। मतलब जो भी मार्कशीट जारी होगा वह कोर्ट के अधीन में रहकर जारी किया जाएगा, समझ गए। लेकिन जो इम्पोर्टेंट नोटिस एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको दिखा देता हूँ, अभी देख लीजिए। जैसे रिजल्ट आता था तो आप लोगों को पता है कि रिजल्ट के जो वेबसाइट पर शो कर रहा था उसके मार्कशीट में नीचे इम्पोर्टेंट नोटिस इस प्रकार से लिखा हुआ रहता था। तो ये तो वेबसाइट का है, चलो लिखा था तो कोई दिक्कत नहीं है कि इस निर्णय के अधीन में जारी किया जा रहा है। बट जो फाइनल मार्कशीट आएगा वो तो एक बार ही छपता है ओरिजिनल, तो इस लेकर इस लेकर जो है कोर्ट में प्रार्थना किया गया कि एक बार फाइनल मार्कशीट जारी होते हैं तो इसलिए यह इम्पोर्टेंट नोटिस मार्कशीट में न देकर एक बार आम सूचना में बता दिया जाए लोगों को कि हाँ ये जो भी मार्कशीट जारी होगा वह कोर्ट के निर्णय के अंतिम निर्णय के अध्याधीन में होगा। तो इसलिए जो है स्वीकार करके बता दिया गया। इसलिए जो है आप सभी के समक्ष जो है यह जो नोटिस है अभी जारी किया जा रहा है। इसलिए जो है ये वाला नोटिस आम सूचना के रूप में आप सभी के बीच में आया है, ताकि कोई आगे जो है इस पर ये नहीं करे कि हाँ ये जो है हमें बताया नहीं गया, ए ओ this that, या फिर कोई पर कोई जो है क्लेम नहीं कर सके। इसलिए काउंसिल पहले से बहुत सतर्क है, वह अब कुछ भी काम अपना से नहीं कर रहा है, कुछ भी कर रहा है कोर्ट में जाकर निर्णय परमिशन लेकर ही कुछ कर रहा है। तो इसके लिए परमिशन लिया, उसके बाद आम सूचना आप लोग को बता दिया गया। और अब जो है आगे एक महीने में जो भी थर्ड ईयर हो, सेकेंड ईयर हो, फर्स्ट ईयर हो, जिनका जिनका रिजल्ट आया है, खासकर जो थर्ड ईयर वाले हैं उन सब का जो है मार्कशीट पहुंच जाएगा कॉलेज में, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं स्पष्ट है प्रशासक का, यह ऑफिशियल वेबसाइट पर दिए गए हैं। मैं टेलीग्राम पर दे दूँगा, आप लोग देख लीजिए।